नमस्कार प्यारे साथियों, मैं आपका साथी मनदीप कुमार एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है MD2READER PUBLICATION। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे HARYANA में आगामी आने वाली भर्तियों को लेकर जो माननीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने बयान दिया उसको लेकर। आज लगभग हर एक न्यूज़पेपर में न्यूज़ आई है। दूसरा दोस्तों, जब से बयान आया पिछले एक या दो दिन से लगातार ये खबर जो है हर न्यूज़पेपर में और हर मीडिया में दिखाई दे रही है, क्योंकि मामला ही युवाओं से जुड़ा हुआ है, आगामी भर्तियों से जुड़ा हुआ है। अब अगर हम कांग्रेस सरकार, कांग्रेस की माने जो विपक्षी पार्टी है या फिर सर्व कर्मचारी संघ की माने तो उनका कहना है कि प्रदेश में मौजूदा हालात को देखते हुए, जनसंख्या को देखते हुए करीब करीब पाँच लाख पद जो हैं खाली हैं, लेकिन माननीय मुख्यमंत्री कह रहे हैं कि भर्तियों पर रोक लगे क्योंकि आर्थिक स्थिति सही नहीं है। तो पूरी खबर क्या है इस वीडियो में डिटेल से बात करेंगे। कांग्रेस ने क्या हमला बोला है, क्या बोला सरकार को, सर्व कर्मचारी संघ का क्या कहना है, कितने पद खाली हैं और सिर्फ और सिर्फ नई भर्तियों पर रोक लगी या पुरानी भर्तियों पर रोक लगी। देखिए, हालांकि इसको लेकर मैं दो वीडियो पहले बना चुका हूँ, कल लाइव सेशन में भी आया था रात को, उसमें भी सारी चीज़ें क्लियर की आपकी, और कल एक दिन में भी वीडियो बनाई थी उसमें भी सारी चीज़ें क्लियर की हैं। I hope कुछ एक अभी भी डाउट रहे होंगे तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा, और जी भाई ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो HARYANA में एक साल तक नई भर्तियों पर रोक, सीएम मनोहर लाल खट्टर, कांग्रेस और सर्व कर्मचारी संघ ने सरकार पर बोला हमला, पाँच लाख पद खाली, बड़ी खबर। सबसे पहले बात करते हैं कि भाई जो कांग्रेस के प्रवक्ता हैं रणदीप सुरजेवाला जी, उन्होंने क्या कहा है। सुरजेवाला ने भर्तियों पर रोक लगाने की आलोचना की है। कांग्रेस के मुख्य प्रवक्ता रणजीत, रणदीप सिंह सुरजेवाला ने सरकार के एक साल तक भर्ती पर रोक लगाने के फैसले की आलोचना की है। उन्होंने कहा कि लॉकडाउन में पहले ही हजारों युवाओं की नौकरी जा चुकी, वह नई नौकरी की तलाश में, ऊपर से सरकार ने भर्तियों पर एक साल की रोक लगा दी। उन्होंने कहा कि सरकार को भर्तियों पर रोक का फैसला वापस लेना चाहिए। सुरजेवाला ने कहा कि आर्थिक संकट के इस समय पर सरकार को युवाओं के रोजगार का प्रबंध करना चाहिए। वहीं सर्व कर्मचारी संघ के नेताओं ने सरकार से अपने इस निर्णय पर पुनर्विचार कर वापस लेने की मांग की। सर्व कर्मचारी संघ HARYANA प्रदेश अध्यक्ष सुभाष लांबा व महासचिव सतीश सेठी आदि ने उन्होंने आरोप लगाया कि सरकार कोरोना योद्धाओं पर निरंतर आर्थिक हमले करके उनके आंदोलन के लिए मजबूर कर रही है, कोरोना जंग भी कमजोर पड़ सकती है। वहीं दूसरे न्यूज़पेपर ने लिखा है कि एक साल तक नई भर्तियों पर रोक, कर्मचारियों का एलटीसी भी बंद किया, मुख्यमंत्री ने दी आदेश। ठीक है, इसके अलावा लगभग हर न्यूज़पेपर ने, जैसा कि मैंने आपको बताया, यहाँ पर भी न्यूज़ आई कि भी सरकार के फैसले का विरोध, भर्तियों पर रोक, डीए एलटीसी बंद होने से बिफरे कर्मी पुनर्विचार कर फैसला वापस लेने की मांग। सर्व कर्मचारी संघ ने डीए एलटीसी और एक साल तक नई भर्तियों पर रोक लगाने की घोषणा पर नाराजगी जाहिर की है। संघ ने सरकार से इस निर्णय पर पुनर्विचार कर वापस लेने की मांग की है।
प्रदेशाध्यक्ष सुभाष लांबा व महासचिव सतीश सेठी ने कहा कि सरकार कोरोना योद्धा सरकारी कर्मचारियों पर निरंतरता से आर्थिक हमले कर रही है। इससे ऐसा लगता है कि सरकार ने उनके हौसले तोड़ने का मन बना लिया है। एक तरफा फैसले से कोरोना के खिलाफ निडरता के साथ जंग लड़ रहे और आवश्यक सेवाओं को अबाधित रूप से चलाने वाले योद्धाओं के मनोबल पर निश्चित तौर पर प्रभाव पड़ेगा। कर्मचारियों ने स्वेच्छा से अपने वेतन से 100 करोड़ से ज़्यादा HARYANA कोरोना रिलीफ फंड में दान दिया। बावजूद सरकार ने कर्मचारियों का ही एक साल के लिए महंगाई भत्ता रोक दिया। एलटीसी पर अनिश्चितकालीन के लिए रोक लगा दी है। इसको लेकर कर्मचारियों में रोष है। कोषाध्यक्ष राजेंद्र सिंह बाटू व प्रवक्ता इंदर सिंह भदाना ने कहा कि नई भर्ती न होने से बेरोजगारी बढ़ेगी, इससे वर्तमान में तैनात कर्मचारियों पर काम का अतिरिक्त बोझ बढ़ेगा। प्रदेश की जनसंख्या में बढ़े हुए वर्कलोड के अनुसार करीब पाँच लाख पद रिक्त हैं, जो अहम और मैं यहाँ पर गुड न्यूज़ आपको एक तरीके से कह सकता हूँ कि HARYANA के अंदर अभी भी पाँच लाख पद रिक्त है। अभी नहीं तो कुछ समय के बाद जरूर आएंगे, आप अपनी तैयारी करते रहें। बोले सरकारी कर्मचारियों पर निरंतरता में आर्थिक हमले कर रही सरकार। वही अगले न्यूज़पेपर ने भी इसमें न्यूज़ दी कि भी एक साल तक नई भर्तियों पर डीए और एलडीसी एलटीसी पर रोक, नए खर्चे न करने के सभी विभागों को निर्देश। रोक सिर्फ एक साल के लिए है, इसके बाद भत्ते व भर्तियां सुचारू रूप से की जाएंगी। कर्मचारियों ने संकट की घड़ी में साथ दिया है। उम्मीद है कि आर्थिक स्थिति सुधरने के लिए इस निर्णय में भी सहयोग करेंगे मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर HARYANA. तो यहाँ पर बहुत ही मुख्यमंत्री सोच समझकर बयान दे रहे हैं। प्रदेश में कर्मचारी चयन आयोग HARYANA लोक सेवा आयोग के जरिए पहले से चली आ रही भर्तियों को पूरा करने पर अभी तस्वीर साफ नहीं है। चूंकि कोरोना संकट से पहले हजारों भर्तियों की प्रक्रिया चल रही थी, अगर वे भी रुकती हैं तो रोजगार की आस लगाए युवाओं को तगड़ा झटका लगेगा। नई भर्ती पर सरकार वित्तीय संकट को और नहीं गहराना चाहती। इसके अलावा सरकारी विभाग कोई नई खर्चा नहीं करेंगे। सरकार ने सभी विभागों, आयोगों, बोर्ड व निगमों के नए खर्चे पर भी रोक लगा दी है। तो पहले से चली आ रही भर्तियों पर भी कुछ न्यूज़पेपर कह रहे स्थिति साफ नहीं, कुछ कह रहे हैं भी पहले से चली आ रही पूरी होंगी। तो पूरा असमंजस का यहाँ पर माहौल बना हुआ है। ठीक है, तो लगभग हर न्यूज़पेपर में न्यूज़ आएगी भी अस्थायी रूप से जो नई भर्तियों पर सीएम ने रोक लगा दी है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। इसी प्रकार की रेगुलर अपडेट के लिए keep watching, keep supporting your own YouTube channel MD2 Reader publication. Thank you very much.